अगर आपके पास oppo A17 है या 17k है, कोई भी फ़ोन है, तो यहाँ पे आप kids space use कैसे कर सकते हैं, किड्स के लिए एक अलग से स्पेस अपने फ़ोन में कैसे दे सकते हैं। दो दो फ़ोन ख़रीदने की ज़रूरत नहीं, बस आप अपने बच्चे को kids space ऑन करके दे सकते हैं। ठीक है, तो इसके लिए जाएंगे आप सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे आपको स्पेशल फीचर्स का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है, kids space पे क्लिक करना है और इसके बाद एग्री एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, एंटर पे क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पे बच्चे को कौन-कौन सी एप्लीकेशन यूज़ करने के लिए देना है तो वो सेलेक्ट कर लेंगे। तो अभी मेरे फ़ोन में कुछ इस टाइप का तो है नहीं, तो मान लो ये हो गया या ये हो गया, ऐसे दो तीन एप्लीकेशन फॉर एग्जांपल के लिए मैं डाल लेती हूँ। अदरवाइज़ आप पढ़ाई लिखाई वाली या फिर वैसी एप्लीकेशन डाल सकते हैं। अब यहाँ पे डाउनलोड ऐप पे क्लिक कर लेंगे, लेकिन यहाँ पे पहले मैं वाईफाई कनेक्ट कर लेती हूँ। तो वाईफाई मैंने कनेक्ट कर लिया है, तो अब मैं एंटर पे क्लिक कर लूँगी। लोडिंग हो रहा है, वेट कर लेंगे। तो जैसे कि मैंने बोला कि यहाँ पे एप्लीकेशन ऐड कर लेंगे, तो मान लो ये दो तीन एप्लीकेशन मैं अपने बच्चे को देता, देना चाहती हूँ यूज़ करने के लिए। अब डाउनलोड ऐप पे क्लिक कर लेंगे, वेट कर लेंगे। तो इनमें से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। ये हो चुका है, इसके बाद बैक कर लेंगे। इतना करने के बाद चेक मार्क पे क्लिक कर देंगे। अब ये kids space में आप एंटर कर चुके हैं, तो देख सकते हैं कि ये तीन चार एप्लीकेशन है जिसे आप यूज़ कर सकते हैं। तो एक बार यहाँ पे क्लिक करेंगे पेरेंटल कंट्रोल में और अपने फ़ोन का लॉक या फिर फिंगरप्रिंट लगाएंगे। और यहाँ पे वाईफाई से अगर चलाना चाहते हैं फ़ोन तो वाईफाई, और मोबाइल डेटा से चलाना चाहते हैं तो मोबाइल डेटा, ये दोनों ऑन कर देंगे। अब यहाँ पे एप्लीकेशंस आ जाती हैं, तो यहाँ पे तीन चार एप्लीकेशन है, सात आठ एप्लीकेशन है जिसे आप यूज़ करना चाहते हैं और देना चाहते हैं। तो इनको आप ऐसे हटा भी सकते हैं ऐसे करके, ठीक है। इसके बाद बैक कर लेंगे और इसके बाद यहाँ पे टाइम लिमिट पे क्लिक करेंगे और टाइम लिमिट पे जाने के बाद यहाँ पे बच्चे को तीस मिनट के लिए देना चाहते हैं या पंद्रह मिनट के लिए या फिर दो घंटे के लिए, एक घंटे, डेढ़ घंटे के लिए, ऐसे टाइम लगा सकते हैं, ठीक है। और टाइम लिमिट नहीं लगाना है तो इसको आप बंद कर देंगे, तो ये अनलिमिटेड टाइम के लिए ऐसे ही रहेगा।
तो मैंने लगा दिया है तीस आधे घंटे का टाइम। और आई कंफर्ट को आपको ऑन कर देना है और यहाँ पे शॉर्टकट क्रिएट कर देंगे होम स्क्रीन पे, ये ऑन कर दिया है। इसके बाद बैक कर लेंगे, ठीक है। अब आपका बच्चा यहाँ पे कोई सा भी एप्लीकेशन खोलेगा तो वो एप्लीकेशन वो अच्छे से चला पाएगा, लेकिन अगर वो बैक करके आपकी स्क्रीन पे जाना चाहेगा तो आपकी मेन स्क्रीन पे नहीं जा सकता है। इसको खोल के अगर बैक करेगा तो बैक हो जाएगा, लेकिन आपकी स्क्रीन पे नहीं जा सकता, kids space में ही रहेगा। अब kids space से एग्जिट करने के लिए आप यहाँ पे जाएंगे और एग्जिट पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। और आप सोचेंगे और अपना पैटर्न लॉक लगा देंगे, ठीक है। पैटर्न लॉक अगर लगा है तो ठीक है, अदरवाइज़ यहाँ पे ना फिंगरप्रिंट लगा हुआ है तो फिंगरप्रिंट पूछेगा तो फिंगरप्रिंट लगा देंगे। तो मेन स्क्रीन पे आप आ गए। अब आप सोचोगे वो जो बच्चे वाला एप्लीकेशन मैंने डाउनलोड किया था वो तो नहीं आया यहाँ पे, तो मैंने सिर्फ डाउनलोड किया था, उसको इंस्टॉल वगैरह नहीं किया था। तो देख सकते हैं पता नहीं हुआ है या नहीं हुआ है इंस्टॉल, तो वो यहाँ पे आया भी नहीं है अभी, होता तो यहाँ पे शो कर जाता, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पे kids space का ना आपको एक छोटा सा आइकन देखने को मिलेगा यहाँ पे, ये रहा ग्रीन कलर का kids space, शॉर्टकट है। आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो दोबारा से आप kids space में एंटर हो जाओगे। बस आपको बार बार सेटिंग करने की ज़रूरत नहीं पड़, सॉरी क्या बोल रही हूँ मैं, बार बार सेटिंग करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बस आपको फ़ोन ऐसे पकड़ा देना है एग्जिट करने के लिए, यहाँ से एग्जिट कर देना है और बैक कर लेंगे, ठीक है। फिंगरप्रिंट लगा लेंगे। तो इस टाइप से आप यहाँ पे फुल सेटिंग कर सकते हैं kids space की। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।